Saawan Saawan सरसी कामणी, चरण कमल स्यों प्यार, मन तन रत्ता सच रंग, इको नाम आधार, बिखिया रंग कूड़ाविया, दिसन सभे छार, हर अमृत बूंद सुहावणी, मिल साधु पीवण हार, वण तिन प्रभ संग मौलिया, समरथ पुरख अपार, हर मिलणै नो मन लोचदा, करम मिलावण हार, जिनी सखीए प्रभ पाया, हਉ तिन कै सद बलिहार, नानक हर जी माया कर, शब्द सवारण हार, Saawan तिना सुहागणी, जिन राम नाम उर हार। अर्थात सावन के महीने में वही जीवात्मा रूपी स्त्री खिली रहती है जिसका हरि रूपी प्रियतम के चरण कमलों के साथ प्रेम है, जिसको एकमात्र नाम का ही सहारा है और जिसने अपने तन मन को परमात्मा के सच्चे प्रेम के रंग में रंग लिया है, उसको माया रूपी विष के सब झूठे आनंद खाक के समान प्रतीत होते हैं। उसको हरि नाम की बूंद सुहावनी लगती है और वह संत सतगुरु से मिलकर उस बूंद को पीने के योग्य बन जाती है। प्रभु रूपी पति के मिलाप से उसे संपूर्ण वनस्पति सर्वशक्तिमान प्रभु के अस्तित्व से खिली हुई प्रतीत होती है। मेरे मन में भी ऐसे सर्वशक्तिमान और सर्वव्यापक परमेश्वर से मिलने की इच्छा है, पर वह प्रभु जिसको भी अपने साथ मिलाता है, खुद अपनी दया से मिलाता है। इस प्राप्ति में प्रभु से मिल चुके संत सहायक होते हैं। इसलिए जिन आत्मा रूपी मेरी सखियों ने प्रभु को पाया है, मैं उन पर सदा बलिहारी जाती हूँ। हे प्रभु, अपनी दया से आत्मा को संवारने वाले शब्द से मेरा मिलाप करवा दो, यही नानक की प्रार्थना है। उन सुहागिनों के लिए सावन का महीना सुहावना है जिन्होंने राम नाम को अपने हृदय का हार बना लिया है। Saawan सरसी कामणी, चरण कमल स्यों प्यार, मन तन रत्ता सच रंग, इक्को नाम आधार। सावन बरसात का महीना है। इस महीने में वर्षा होने से हर ओर जल थल हो जाता है। जेठ और आषाढ़ की गर्मी से तपी हुई धरती की तपिश दूर हो जाती है। गर्मी की तपन से सूखी हुई वनस्पति फिर हरी भरी हो जाती है। गुरु साहिब कहते हैं कि जब जीवात्मा रूपी स्त्री का अपने पति परमेश्वर के चरण कमलों से प्रेम हो जाता है, तो वह प्रेमवश उससे मिलाप के लिए अपने तन मन को नाम भक्ति के रंग में रंग लेती है।
उसके सभी दुखों और वियोग की जलन दूर हो जाती है तथा जीवन उल्लास और आनंद से भर जाता है। गुरु साहिब परमेश्वर के चरण कमलों की महिमा करते हुए कहते हैं, सफल दर्शन तुमरा प्रभ प्रीतम, चरण कमल आनूप। अनक बार करूँ तेह बंधन, मनै चरावूं तूप। गुरु साहिब कहते हैं, हे प्रभु, तेरे दर्शन धन्य हैं, तेरे चरण कमल अनुपम हैं। मैं बार बार तेरे चरण कमलों को नमन करता हूँ और मन से उनके आगे धूप जलाता हूँ। एक और जगह आप कहते हैं, चरण कमल हृदय उर धारे, तेरे दर्शन को जाई बलिहारे। परमेश्वर अंदर है, इसलिए उसके चरण कमल भी अंदर हैं। गुरु साहिब फरमाते हैं, चरण कमल रिद अंतर धारे, प्रगटी जोत मिले राम प्यारे। जब अंदर शब्द की ज्योति प्रकट हुई तो राम से मिलाप हो गया और उसके चरण कमलों का आधार प्राप्त हो गया। स्पष्ट है कि गुरु साहिब ने अंदर शब्द की ध्वनि और उसके प्रकाश के साथ ध्यान जोड़ने को ही परमेश्वर के चरण कमलों के साथ ध्यान लग जाने का नाम दिया है। मन तन रत्ता सच रंग, इक्को नाम आधार। संसार भी झूठा है, इसकी शक्लें और पदार्थ भी झूठे और नाशवान हैं। इसलिए जो जीवात्मा संसार और इसकी शक्लों और पदार्थों की ओर दौड़ती है, उसका मन उनके मोह में फंसकर दुखी होता है। केवल वह परमेश्वर और उसका नाम सच्चा है, इक्को नाम आधार। जो जीवात्मा झूठे और नाशवान संसार तथा उसकी शक्लों और पदार्थों का आसरा व भरोसा छोड़कर एक परमेश्वर और उसके नाम का आश्रय ले लेती है, उसका रोम रोम उस सच्चे प्रभु के प्रेम के रंग में रंग जाता है, यानी वह नाम रूपी सत्य के रंग में रंग जाती है। बिखिया रंग कूड़ाविया दिसन सब्बे छार। परमेश्वर और उसके नाम के रंग में रंगे जाने का क्या लाभ होता है? पहले जीवात्मा को संसार और इसकी शक्लें और पदार्थ सच्चे और स्थायी लगते थे। वह इनको सच्चे और स्थायी सुख का साधन समझने की अज्ञानता की शिकार थी। जब उसके अंदर परमेश्वर और उसके नाम का प्रेम बस जाता है तो उसे संसार माया का छल भरा खेल प्रतीत होने लगता है। उसे मायामय पदार्थों का रंग झूठा, विष से भरा, विनाशकारी और धूल के समान प्रतीत होने लगता है।
हर अमृत बूंद सुहावनी मिल साधु पीवन हार। परमेश्वर के भक्त को संसार के भोग जहर और हरि तथा उसका नाम अमृत के समान प्रतीत होता है। इसलिए वह प्रभु के भक्तों की संगति का लाभ उठाकर परमेश्वर के नाम का अमृत पीने का प्रयत्न करता है। अमृत वह होता है जो अमर जीवन प्रदान करता है। ऐसा अमृत कौन सा है? गुरु अंगद देव जी की वाणी है, जिन वडियाई तेरे नाम की ते रत्ते मन माहे, नानक अमृत एक है दूजा अमृत नाहे। गुरु अमरदास जी की वाणी है, एको नाम अमृत है मीठा, जग निर्मल सच सोई, नानक नाम प्रभु ते पाइये, जिनको धुर लिखिया होई। प्रभु का नाम ही एकमात्र सच्चा अमृत है। यह अमृत परमेश्वर द्वारा लिखे धुर के लेख से मिलता है। वण तिण प्रभ संग मोह लिया, समरथ पुरख अपार। जब जीवात्मा प्रभु के प्रिय भक्तों के उपदेश के अनुसार प्रभु भक्ति में मग्न हो जाती है तो उसको नाम के अमृत से रस आने लगता है। संपूर्ण वनस्पति में एक प्रभु के ही अस्तित्व का प्रत्यक्ष आभास होने से उसे सारी वनस्पति खिली हुई प्रतीत होती है। उसको देखकर जीव के मन में सर्वसमर्थ प्रभु से मिलाप की प्रबल इच्छा उत्पन्न हो जाती है। गुरु साहिब समझाते हैं कि प्रभु सर्वव्यापक तथा सर्वशक्तिमान है। उस अनंत का अंत पा सकना असंभव है। आप वाणी के एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, तू करता तू करणहार, तू है एक अनेक जियो, तू समर्थ तू सर्व में, तू है बुद्ध विवेक जियो। हे प्रभु, तू सबका करता है, तू ही एक से अनेक होकर सब में समाया हुआ है। तू सर्वशक्तिमान तथा सर्वज्ञाता है। आप कहते हैं, तू समरथ पूर्ण पार ब्रह्म, सो ध्याए पूरा जिस कर्म। हे समर्थ प्रभु, तेरी भक्ति केवल तेरी कृपा द्वारा ही हो सकती है। गुरु साहिब ने यही भाव इन शब्दों में भी प्रकट किया है। तू समर्थ अकथ अगोचर, जियो पिंड तेरी रास, रहम तेरी सुख पाया, सदा नानक की अरदास। हर मिलणै नो मन लोचदा, करम मिलावण हार।
परमेश्वर की ऐसी महिमा को देखते हुए मन में उससे मिलाप का चाव पैदा होता है, पर जीव अपने बल और बुद्धि के द्वारा उससे मिलाप नहीं कर सकता। परमेश्वर का मिलाप उसकी दया मेहर से होता है। जिस कर्ता के हुक्म से जीवात्मा संसार में आती है, उसकी दया से ही वह संसार से मुक्त होकर उसके साथ मिलाप कर सकती है। जिनी सखिए प्रभ पाया, हूँ तिन कै सद बलिहार। बलिहारी जाएं उन जीवात्मा रूपी स्त्रियों पर जिन्हें परमेश्वर रूपी पति ने अपनी कृपा से अपने साथ मिला लिया है। उनका मनुष्य जन्म सफल हो गया है। वे रचना से मुक्त होकर रचयिता में समा गईं। नानक हरजी मया कर शब्द सवारणहार। गुरु अर्जुन देव जी ने पहले हर मिलना नो मन लोचदा करम मिलावनहार में प्रभु की दया की ओर इशारा किया था। अब आप हरि के कर्म यानी दया करने के साधन की ओर इशारा कर रहे हैं। शब्द सवारणहार, हरि की दया शब्द यानी नाम द्वारा कार्यशील होती है। इसलिए गुरु साहिब हमारी ओर से प्रार्थना करते हैं, हे हरि, तू दया पूर्वक आत्मा को निर्मल करके अपने साथ मिलाने वाला शब्द यानी नाम बख्श दे। गुरु नानक साहिब जपजी की अठतीसवीं पौड़ी में परमेश्वर के साथ मिलाप की युक्ति को स्पष्ट करते हुए उसमें आचरण की निर्मलता यानी जत, यत्न की निरंतरता यानी धीरज, विवेक और ज्ञान यानी मतवेद, डर, तप, प्रेम यानी भव का महत्व दर्शाते हुए कहते हैं, घड़िए शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर करम तिनकार। बाकी सब गुण जीवात्मा को शब्द के द्वारा निर्मल किए जाने के लिए तैयार करते हैं, जबकि इसको निर्मल बनाकर परमात्मा के साथ मिलाने का कार्य शब्द यानी नाम करता है और शब्द के साथ लिव जोड़ने का सौभाग्य परमेश्वर की दया मेहर से प्राप्त होता है। सावण तिना सुहागणी जिन राम नाम उरहार। मनुष्य जन्म रूपी सावन के महीने में वे जीवात्माएं ही सच्ची सुहागिनें हैं जिन्होंने राम नाम का हार धारण किया हुआ है। नाम देह के अंदर है, उर हार आत्मा राम नाम रूपी अमूल्य हार को अंदर जाकर ही धारण कर सकती है। गुरु अर्जुन देव जी एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, अमृत बन संसार सहाई आप पए, राम नाम उरहार बिक के दिवस गए।
वह प्रभु नाम रूपी अमृत का रूप धारण करके संसार का सहारा बन गया। जिन्हें राम नाम रूपी अमृत का हार अपने अंदर प्राप्त हो गया, वे माया के जहर से सदा के लिए मुक्त हो जाते हैं। गुरु तेग बहादुर साहिब का कथन है, राम नाम उर मैं गह्यो, जाकै सम नहीं कोए, चेह सिमरत संकट मिटै, दरस तुहारो होए। राम नाम सबसे बड़ा और ऊंचा है, कोई दूसरी वस्तु इसकी तुलना नहीं कर सकती। जिन्होंने राम नाम को अंदर धारण कर लिया, उनका आवागमन का संकट मिट गया और हरि के साथ मिलाप हो गया।